तो दोस्तों, सिर्फ दो कच्चे आलू से बनने वाला ये नाश्ता आपको बहुत पसंद आने वाला है, तो देर किस बात की, शुरू करते हैं इस रेसिपी को। Namaskar doston, Mamta ki Rasoi में आपका स्वागत है। मैं ममता दुबे kache Aloo ka nashta बनाने जा रही हूँ। मेरी ये recipe आपको थोड़ी सी भी पसंद आए तो video को like कीजिएगा, share कीजिएगा और channel को subscribe कीजिएगा और हाँ, बेल बटन जरूर प्रेस कीजिएगा। यहाँ पे देखिए, इस नाश्ते को बनाने के लिए मैंने दो छोटे साइज के कच्चे आलू लिए हैं। आप देख पा रहे होंगे, इन्हें छिल के पानी में डाल दिया था। जब आलूओं को आपको थोड़ी देर भी रखना हो तो पानी में डाल के रखिएगा, नहीं तो ये आलू कच्चे पड़ जाते हैं। अब यहाँ पे इस तरीके से कट करेंगे जैसे सब्जी के लिए हम आलूओं को कट करते हैं, उसी तरीके से हम सारे आलूओं को कट कर लेंगे। तो चलिए यहाँ पे आलूओं को कर लेते हैं कट। और यहाँ पे देखिए दोस्तों, मैंने जो दो आलू लिए थे, दोनों आलूओं को इस तरीके से अच्छे से कट कर लिया है। ये देखिए, अब इसे दो तीन पानी से और धो देंगे ताकि जो इसमें स्टार्च है दोस्तों वो अच्छे से निकल जाए। तो चलिए धो के मिलते हैं। यहाँ पे मैंने धो लिया है और अब इसे मिक्सर जार में डाल देंगे। इसे डालने के बाद मैं डालूंगी एक कप सूजी। सूजी आप कोई सी भी ले सकती हैं, महीन या मोटी, जो भी आपके पास हो। यहाँ पे एक इंच अदरक के टुकड़े को धो के छिल के कट कर लिया है और उसके बाद तीन से चार हरी मिर्चों को तोड़ के डाल दिया है। अब डालेंगे इसमें हाफ कप के करीब पानी, क्योंकि आलूओं में भी पानी होता है इसलिए पानी का यूज कम करिएगा। तो हाफ कप ही पानी डाला है और मैंने अच्छे से महीन आलू और सूजी को पीस लिया है। यहाँ पे देखिए, पीसने के बाद मिक्सिंग बोल में डाल देंगे। डालेंगे वन टीस्पून जीरा। टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डालिएगा, जैसा आप नमक पसंद करते हैं। और यहाँ पे दोनों चीजों को डालने के बाद अब हम डालेंगे बारीक कटी हुई हरी धनिया। मैं यहाँ पे हल्दी पाउडर या किसी भी मसाले का यूज नहीं कर रही हूँ। बिना मसालों के ही ये नाश्ता बहुत ही सुपर टेस्टी बनता है। आप यूज करना चाहते हैं तो डाल सकते हैं गरम मसाला, हल्दी पाउडर, धनिया पाउडर। यहाँ पे मैंने डाला है गेहूं का आटा। जितनी जरूरत होगी उस हिसाब से ही डालेंगे, थोड़ा-थोड़ा करके। आपके पास चावल का आटा है तो यहाँ पे चावल के आटे का भी यूज कर सकते हैं। अब आटे को डालने के बाद यहाँ पे पाँच से सात मिनट तक हाथों से अच्छे से इस तरीके से फेंटेंगे दोस्तों। हाथों को पहले अच्छे से वॉश करिएगा, उसके बाद हाथों से इस तरीके से फेंट लीजिएगा। इस तरीके से फेंटने से नाश्ता हमारा एकदम अंदर से स्पॉन्जी और फूला फूला बनता है। यहाँ पे बेकिंग सोडे वगैरह की जरूरत नहीं होती। आप नहीं फेंटना चाहते या फिर टाइम कम है तो थोड़े से सोडे का यूज कर सकते हैं। एक से दो पिंच सोडा डाल दीजिएगा और मिला के फटाफट बना लीजिएगा। पर टाइम है तो अच्छे से पाँच से सात मिनट तक इसी तरीके से फेंट लीजिएगा। और यहाँ पे देखिए, मैंने फेंट के बिल्कुल इसे परफेक्ट तैयार कर लिया है। और एक तरफ मैंने गैस पे रख रखा है ऑयल। तो चलिए चलते हैं गैस की तरफ। गैस पे हमने ऑयल जो रखा है वो बहुत अच्छे से गर्म है। आप इस बात को कंफर्म कर लीजिएगा कि ऑयल अच्छे से गर्म होना चाहिए। जब ऑयल अच्छे से गर्म होता है ना तो नाश्ता एकदम फूला फूला बनता है और तेल भी कम एब्जॉर्ब करता है। तो यहाँ पे देखिए, इस तरीके से हाथों से ही डाल रही हूँ। आप चाहें तो इसे चम्मच से भी डाल सकते हैं। ये देखिए, आप इसे सूजी और आलू का पकौड़ा भी कह सकते हैं, नाश्ता भी कह सकते हैं, कुछ भी कह सकते हैं, पर खाने में बहुत ही स्वादिष्ट और टेस्टी होता है तो आप एक बार बनाइएगा ज़रूर इसे। तो यहाँ पे देखिए जितना फ्राइंग पैन में आ गया है उतना डाल दिया है, बहुत ज़्यादा मत डालिएगा, नहीं तो ये आपस में चपक जाएँगे। इसके बाद थोड़ी ही देर के बाद हम इसे पलट लेंगे। अलट पलट के दोनों साइडों से अच्छे से फ्राई करेंगे। तो ये देखिए, इसका बहुत ज़्यादा पकौड़ों की तरह कलर चेंज नहीं होता, क्योंकि मैंने ना इसमें हल्दी का यूज़ किया है, ना ही बेसन का। सूजी का यूज़ किया है और सूजी की चीज़ें एकदम से कलर चेंज नहीं करती, यानी बहुत अलग कलर की नहीं बनती हैं। तो इसमें हल्का सा कलर चेंज होगा तो ये देखिए, ये अच्छे से फ्राई हो चुका है और अब मैं इसे निकाल लेती हूँ। इसे निकालने के बाद हम इसी तेल में सेकेंड बैच भी तैयार कर लेंगे। तो चलिए फटाफट इसे निकाल के रखते हैं प्लेट में और तैयार करते हैं सेकेंड बैच। ये देखिए, इसी तेल में दोबारा से हम जो बचा हुआ बैटर है उसे भी डाल देंगे और इसे डाल के भी हम फटाफट अलट पलट के फ्राई कर लेंगे। तो दोस्तों, इस तरह के झटपट बनने वाले नाश्ते बनाएँगे तो जब कोई मेहमान आएँगे तो आप तुरंत पाँच से सात मिनट में इन नाश्तों को बना के तैयार कर लेंगे। और यकीन मानिए, मेहमान भी इन नाश्तों को मांग मांग के खाएँगे, इतना स्वादिष्ट होता है ये। तो ये देखिए, यहाँ भी हमने अलट पलट के दोनों साइडों से अच्छे से नाश्ते को फ्राई कर लिया है। आप देख पा रहे होंगे हल्का कलर चेंज होने लगा है। तो इसे भी हम फटाफट निकाल लेते हैं और निकालने के बाद गर्मा गर्म सर्व करेंगे। आप इसे शाम को बनाएँ या सुबह के मॉर्निंग ब्रेकफास्ट में, हर टाइम ये नाश्ता सुपर टेस्टी लगता है। तो ये देखिए मैंने निकाल लिया है और अब कर लेते हैं इसे सर्व। तो मैंने सर्व किया है धनिए की चटनी और टोमेटो केचप के साथ। मैं तोड़ के दिखाती हूँ, अंदर से एकदम से स्पॉन्जी है और बाहर से एकदम कुरकुरा और क्रिस्पी है। तो इस तरह के नाश्ते बनाने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो को पूरा देखिएगा और वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर जरूर करिएगा। ये देखिए, है ना बहुत ही सुपर टेस्टी नाश्ता, देख के ही मुंह में पानी आ रहा होगा। तो चलिए मिलते हैं एक नए दिन और एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय बाय दोस्तों एंड टेक केयर।